बात करें अगर आपकी पशु बार बार रिपीट कर रही है, आपकी गाय हो सकती है, भैंस हो सकता है, आपकी पशु बार बार रिपीट कर रही है, आपके पशु को पेट में कीड़ा हो सकता है या बहुत सारी बीमारियां हो सकती है, तो उस बीमारी को चुटकी में कैसे ठीक करें मात्र पाँच से सात दिनों में। मैं आपको ऐसा बताऊंगा देसी तरीके जिससे आप ठीक कर सकते हो। आइए दोस्तों, मैं आप पहले स्क्रीन पर देख सकते हो, मैं लाइव आपको प्रूफ करता हूँ। दोस्तों आपको लेना है क्या हल्दी। हल्दी कौन सा लेना पशुपालक, आपके पास दो तरह का हल्दी होता है, एक ड्राई हल्दी होता है और एक आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो मैं अपने पशु को किस तरह से दे रहा हूँ, एक कच्चा हल्दी होता है। आप कच्चा हल्दी को भी ले सकते हो पशुपालक भाइयों, या फिर आप पाउडर ले सकते हो, आपको जो पसंद हो आप वो हल्दी यूज़ कर सकते हो पशुपालक। आपके पास जो भी पशु के लिए आपके पास हल्दी देने के इच्छुक है, आप कच्चा हल्दी दे सकते हैं। कितना प्रतिदिन आप कच्चा हल्दी पचास ग्राम दे सकते हैं। आप सूखा हल्दी इसको बोल सकते हैं, सूखा हल्दी इसको turmeric बोलते हैं हम लोग, सूखा हल्दी जो है आप पचास ग्राम ये भी दे सकते हैं पशुपालक भाइयों। आपको जो सुविधा हो, कच्चा हल्दी हो या पक्का हल्दी हो, आप दे सकते हो। अब बात करें दोस्तों कच्चा हल्दी देने से फायदा क्या क्या है। दोस्तों देखिए, कच्चा हल्दी देने से फायदा ये है कि आपके पशु को, आपकी जो पशु है जो रिपीट करती है बार बार, जो रिपीटर पशु है, जो बार बार गाभन होती है, बार बार आपको परेशान करती है, वो गाभन जल्दी ठहरती नहीं है, गर्भपात हो जाता है उसका, उसके लिए आप कच्चा हल्दी दे सकते हैं पचास ग्राम प्रतिदिन, सुबह या शाम कभी भी आप दे सकते हैं, आपकी मर्जी, आपको अच्छा लगे तो आप सुबह भी दे सकते हो सौ ग्राम, यानी कि मान लीजिए आप पचास ग्राम सुबह भी दे सकते हो, शाम में पचास ग्राम दे सकते हो। लेकिन मैं आपको बताऊं, आप पचास ग्राम एक टाइम कभी भी आप दे सकें। इसको देने का बेनिफिट ये है पशुपालक, कच्चा हल्दी जब हम देते हैं पशुपालक या सूखा हल्दी देते हैं तो हमारे पशु का रिपीटर का समस्या खत्म हो जाता है।
तो पशुपालक आप देख सकते हो फाइनली इन्हें पूरा खा चुका है हल्दी, देख सकते हो आप हल्दी बहुत अच्छे तरीके से खा चुकी है। मैं आपको बताऊँ हल्दी देने के बेनिफिट आप देख सकते हो, ये इसको कोई मिक्स कुछ करके देना नहीं, आप देख सकते हो बहुत अच्छे तरीके से खा चुकी है पशुपालक भाइयों।
और बात कर दोस्तों, जब रिपीटर का समस्या खत्म होता है, बात करते हैं कीड़े, क्योंकि पशु को अधिकांश कीड़ा लगता है, जब पेट में उसका कीड़ा बनता है उसको पशु को रूमन रूमन जो होता है वो एक्टिवेट सक्रिय नहीं हो पाता। आप कितना पशु को फीडिंग करवाते हो तो वहाँ पे कीड़े कीड़े को जो मारने का दवाई है ये अपना हल्दी करता है दोस्तों, क्योंकि हल्दी में एक ऐसा तत्व है मैं आपको बता दूं जो कि कैंसर से भी लड़ने का संभावना, यानी कैंसर से लड़ने तक का इसके पास शक्ति हल्दी के अंदर। तो आप कच्चा हल्दी भी ले सकते हैं या फिर आप जो है पाउडर हल्दी भी ले सकते हैं, आपके पास जो सुविधा उपलब्ध है आप उस हल्दी का यूज़ कर सकते हैं पशुपालक भाइयों। हल्दी को जब भी आपके पशु को प्रॉब्लम होता है, जब मान लीजिए इसी तरह किसी आपके पशु को चलने फिरने में कोई तकलीफ हो रही है, आप क्या करो, हल्दी लो, हल्दी में अच्छी सरसों का तेल मिक्स करो, आप अपने पशु को घुटने में मसाज कर दो, या कहीं पे उसको दर्द हो रहा हो वहाँ पर आप मसाज कर दो, वहाँ पे एक सूखा हल्दी के साथ अगर सरसों का तेल मिक्स करके आप मसाज करते हो, वहाँ पे आपके पशु का हल्दी के द्वारा वहाँ का दर्द खत्म हो जाता है पशुपालक भाई बहुत ही जल्दी। अगर आपकी पशु के गोबर में कुट्टी आ रहा है, आपकी पशु का डाइजेस्टिव सिस्टम सही है, पतला गोबर कर रही है, तो वहाँ पे भी आप 50 ग्राम हल्दी अगर गुड़ के साथ मिक्स करके आप दो से तीन बार पिलाते हैं, खिलाते हैं सुबह शाम दोपहर, आपके पशु तुरंत रिकवर हो जाएगी पशुपालक भाइयों। साथियों देखिए होता क्या, अगर आपकी पशु बार बार रिपीट करे, आप उसको बार बार सीमेंट डलवा रहे हो, धुलैया करवा रहे हो, फिर भी आपके पशु गर्भ धारण नहीं कर रही, वहाँ पे क्या करें, आप कोई सा फीड दें, जैसा आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं कि मैं आपको फीड दे रहा हूँ पशु को, आप कोई सा फीड दें, मैं आपको कोई सा भी दाना मिश्रण आप दे रहे हैं, दाना हो सकता है या कोई भी मान लीजिए फीड दे रहे हैं आप, तो आप उसमें पचास ग्राम पचास ग्राम की मात्रा में हल्दी आप जरूर दें पशुपालक में। पचास ग्राम की मात्रा में अगर आप हल्दी दे रहे हो प्रतिदिन, कंटिन्यू एक साल दे रहे हो, कंटिन्यू बराबर आपकी जब तक इच्छा है, स्वेच्छा जब तक आपको है, आप मैं अपने पशु को एक साल दे सकता हूँ, डेढ़ साल दे सकता हूँ, दो साल दे सकता हूँ, एक महीने दे सकता हूँ, दस दिन दे सकता हूँ। आप कोशिश करें आप अपने पशु को रेगुलर फीड में हल्दी ऐड कर हल्दी ऐड करें। आपकी छोटी छोटी कटरियाँ होती हैं, आप देखते हो छोटी छोटी कटरियाँ जल्दी ग्रोथ नहीं कर पाती पशुपालक भाइयों। आप देखते हो उनके पेट नीचे की ओर लटक जाता है, जब उसका पेट नीचे की ओर लटकता है आपके पशु वहाँ पे काम नहीं कर, यानी कि जो उनकी जो सक्रिय जो बॉडी है, जो उनकी रुमन है, साथ साथ जो एंटीबायोटिक शरीर जो उसको हम बोलते हैं अंदरूनी शक्ति, इम्यूनिटी पावर, इम्यूनिटी पावर वहाँ पे कमज़ोर हो जाता है, वो उसको सक्रिय करते हैं। इम्यूनिटी पावर जब पशु का आपका स्ट्रांग होता है, वीक लेवल पे जाता है, अच्छे लेवल पे जाता है, तो वहाँ पे क्या होता है आपके पशु का जो ग्रोथ है अच्छा होता है, साथ साथ पशु का आपका दूध अच्छा बढ़ता है, ग्रोथ अच्छा आता है पशुपालक भाइयों। और मैं आपको हल्दी इसलिए बताता हूँ कि हर पशु को, आपकी गाय हो, भैंस हो, बकरी हो, अगर आप फार्मिंग कर रहे हैं पशुपालक भाइयों, तो आपको बता दूं गाय को आप प्रतिदिन, भैंस को प्रतिदिन, गाय और भैंस को मिला के अगर मान लो गाय, मैं यहाँ पे बकरी भी ले देता हूँ, बकरी, गाय भैंस बकरी, एक मान लो बकरी को आपको कितना देना है, बीस ग्राम से भी कम आप दे सकते हो पशुपालक भाइयों। अगर आपके पास गाय है तो उसको पचास ग्राम देना है आपको, अगर आपके पास भैंस है तो उसको भी आपको पचास ग्राम ही देना है। अगर आप चाहते हो सुबह शाम में पचास ग्राम दे सकता हूँ तो बिल्कुल जी आप दे सकते हो, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। आप इसको चाहते हो सुबह शाम दूँ तो आप गाय को भी सुबह शाम दे सकते हो सर जी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बकरी को आप भी सुबह शाम दे सकते हो। इससे क्या होगा कि आपकी पशु का जो है दूध बढ़ेगा, साथ साथ जो बकरी दुबली पतली है, बकरी भी मोटी हो जाएगी। जो आपकी बकरी बार बार बीमार पड़ती है, बार बार देखते हो उसको भी समस्या आती है, रिपीटर होते हैं, क्योंकि पशु है जो दुधारू पशु है उसमें खास करके थनैला का जब बीमारी होता है, गाय हो भैंस हो बकरी हो, थनैला का बीमारी हर पशु को होता है। उसका इलाज अगर आप हल्दी रेगुलर यूज़ कर रहे हो आप अपने फीड में, तो वहाँ पे क्या होगा पशुपालक आपको थनैला जो होता है, मेन चीज़ जो थनैला का बीमारी हो, थनैला का बीमारी आपके पशु का खत्म हो जाएगा। ये चीज़ बहुत ही अच्छी चीज़ है, थनैला का बीमारी आपके पशु का खत्म, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्योंकि देखिए जब आपके पशु को थनैला होता है पशुपालक, वहाँ पे क्या होता है पशु के साथ साथ आप जो किसान होते हैं उसका भी कमर टूट जाता है। क्योंकि देखिए एक बार अगर थनैला जिस पशु को लग जाता है उस पशु को बार बार थनैला लगने की संभावना हर हमेशा बना होता है। साल में अगर दो तीन बार आपके पशु को थनैला लग, लग जाता है पशुपालक भाइयों, तो आप सोचो आपने कितना गाय खरीदा और कितने थनैला में आपने इस इलाज किया पशु का, वो आप खुद से ऐड कर सकते हो। अगर मान लो दस रुपये में अगर कमा रहा हूँ, दस रुपये के मेरे पंद्रह हज़ार रुपये थनैला में लग रहा है पशुपालक भाई, तो वहाँ पर भारी नुकसान हो सकता है। हो सकता है आपके पशु का एक जो थन है, जो उसकी टीट है, वो काम करना बंद कर दे। हो सकता है आपके पशु का जो थन में जो गांठ बन रहा है वो गांठ बना रह जाए, फिर वो आपको अगले ब्याह तो दूध ना दे।
आप और रेगुलर अगर हल्दी का यूज़ करते हो, जो उसकी नस की जो वेनें होती हैं उसको सक्रिय रखते, साथ साथ आपकी पशु में देखते हो जू चीचर जो लगता रहता है वो भी समस्या आपके पशु का खत्म हो जाए पशुपालक भाई। और आपकी पशु अच्छा ग्रोथ करेगी, अच्छा उसका स्ट्रॉन्ग बॉडी बनेगा और ज़्यादा वो दूध देगी, उसके ब्लड संकुलन बराबर रहेगा। एक तो देखिए आपके पशु बीमार पड़ेगी ही पड़ेगी नहीं, कभी भी आपके पशु बीमार नहीं पड़ेगी। जिस पशु को हल्दी का एंटीबायोटिक जिसको हम बोलते हैं, यानी कि अपने आयुर्वेद में स्पष्ट रूप से लिखा गया है, हल्दी हमारे शास्त्र में लिखा गया एक एंटीबायोटिक है, ऐसा वो एंटीबायोटिक धरती पे कहीं नहीं है। आप या तो सूखा हल्दी दे सकते हो पशुपालक भाइयों, जिसका पाउडर बना के आप दे सकते हो, या फिर आप कच्चा हल्दी आपका पशु खाए तो आप वो भी दे सकते हो। बात करते हैं दोस्तों, क्या हम इसको किसी फीड में मिक्स करके दे सकते हैं? बिल्कुल जी, आप हल्दी जो है हमारे पास, हल्दी को पाउडर आप किसी भी फीड में, मैं आपको बता दूं, फीड में मिक्स करके आप दे सकते हैं। आप कोई सा फीड घर पे बना रहे हो उसमें आप ऐड कर सकते हो। पशु खाने में अगर कोई नाका नुकर कर रही है तो उसके साथ हल्का गुड़ मिक्स कर उसकी आदत लगा दो। वही गुड़ जो मीठा गुड़ होता है जो हमारे घर में होता है, उस गुड़ में आप ऐड करके आप अपने पशु का लगा सकते हो। यानी कि हल्दी आप जिस विधि से भी आप अपने पशु खिला सकते हो, आपको जो अच्छा लगे, जो आसान तरीका लगे, गुड़ के साथ खाए, फीड में मिक्स करके खाए, चाहे जिस तरीके से भी खाए और सही सटीक अच्छे तरीके से खा सके, आप उस तरीके से आप अपने पशु को फीडिंग करवा सकते हो पशु। इसके बाद करें दोस्तों, मैं आपको इसमें कोई तरह का दिक्कत परेशानी नहीं है, आप इसका रेगुलर यूज़ कर सकते हैं। देखिए पशुपालक बात क्या होती है कि सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि हमारे पशु को जो हल्दी जब हम देते हैं, आप अगर एक सप्ताह भी दे दिए ना, एक सप्ताह की बात कर रहा हूँ, अगर सात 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 दिन अगर आप दे दे रहे हो, सप्ताह अगर आप दे दे रहे हो, सात दिन भी अगर दे दे रहे हो पशुपालक भाइयों, तो आप समझ जाना, आप खुद देखोगे एक सप्ताह के अंदर अंदर यानी वीक के अंदर, एक सप्ताह के अंदर अंदर आपकी जो पशु है, आप देखो उसकी चमड़ी पे शाइनिंग आ जाएगा, पशु का भूख बढ़ जाएगा, पशु की बीमारी जो हो रही तो खत्म हो जाएगा। अगर आप अपने पशु को दे रहे हो तो आप देखना कि एक चीज नोटिस करना, अगर आपके पशु बार बार रिपीट कर रहे हैं, वहां पर रिपीट की सम, रिपीट की समस्या बिल्कुल खत्म हो जाएगी। उसका पशुपालन क्या होता है, आपने पशु का सीमेंट डलवाया, आप सोचो मैंने तो आज पशु का सीमेंट डलवाया, मैं दूं या ना दूं। देखिए आपके पशु और गाभन भी है तो भी आप हल्दी दे सकते हो। अगर आपने पशु का सीमेंट डलवाया तो भी आप, आप हल्दी दे सकते हो। अगर आपकी बकरी ने आज सीमेंट डलवाया या आपकी भैंस को आपने सीमेंट डलवाया तो भी आप दे सकते हो। देना कितने दिन तक, आप अगर चाहो तो एक साल भी आप इसको कंटिन्यू यूज कर सकते हो। आपके पास जितना स्वेच्छा है, कोशिश क्या करें जब भी आप महीने में कम से कम, यानी एक महीने में आप, मैं आपको सीधी सी बात बता दूं, कोई पशुपालक ऐसा होता है हल्दी जिनके पास घर का होता है तो उनको कोई बड़ी बात नहीं, जिनको परचेस करना होता है तो आप एक मंथ में, मैं आपको बता दूं, मैं आपको लिख देता हूं, मंथ में यानी एक महीने में मैं आपको बता दूं, महीने में आप कम से कम दस दिन कोशिश करें कि आप दस दिन तक आप जरूर हल्दी दें पशुपालक भाई, दस दिन कम से कम हल्दी जरूर दें, या पंद्रह दिन तक कंटिन्यू आप हल्दी दे सकते हैं। आपकी स्वेच्छा जिस हिसाब से आप जिस हिसाब से अपने आप को प्रिपेयर समझो, हाँ आप हल्दी यूज़ कर सकते हो। इसके साइड इफेक्ट की बात करें दोस्तों, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। आप देखो, आप पशु को आप हल्दी खिला रहे हो, अगर आप उस पशु का दूध पी रहे हो, आप भी एक तरह से मान लो, आप भी एक तरह से अच्छे तरीके से आपके अंदर भी इम्यूनिटी पावर आ रही है। हल्का सा हल्दी का स्वाद आपके दूध में आ सकता है, क्योंकि देखिए पशुपालक दूध जब दूध में जो हल्दी का अंश होता है हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक होता है पशुपालन, इसलिए पशुपालन हल्दी हमारे लिए भी अच्छी चीज़ है। तो आप इस हल्दी को जरूर यूज़ करें, ऐड करें अपने फीड में, किसी भी फीड में हल्दी का यूज़ जरूर करें। कोई सा भी आप फीड अगर दे रहे हो हल्दी का जरूर सेवन करें दोस्तों। दोस्तों वीडियो कैसे लगी पशुपालक भाई आप कमेंट सेक्शन जरूर कमेंट्स करें। साथ साथ पशुपालक मैं आपके साथ लाइव हर चीज़ दिखाता है तो समझाता रहता हूँ आपको हल्दी का हमें यूज़ कहाँ का करना चाहिए दोस्तों। दोस्तों मैं आपको बता दूँ, आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्किल दोस्त तक जरूर शेयर करें। आपके लिए मैं इतनी मेहनत से बनाता हूँ वीडियो, आपको अच्छे से समझाता हूँ, आप एक लाइक जरूर कर दो। दोस्तों अगर आप इस चैनल पहली बार किसान भाई आ रहे हो तो एक चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आपको यहाँ पर आयुर्वेद, होम्योपैथ, एलोपैथ और देसी तरीके बताए जाते हैं और बताए जाएंगे दोस्तों। आप जिस तरीके से अगर आपके पास कोई क्वेश्चन हो या आप किसी चीज़ को समझाना चाहते हो तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करें, या आप कोई ऐसा फॉर्मूला जानते हो जिससे और हमारे किसानों को हेल्प हो सके तो मैं वो प्रॉपर प्रैक्टिकली फॉर्मूला बना के आपको दिखा के वीडियो में आपके पास यानी कि हम अपने साथियों तक दे सकते हैं दोस्तों। तो आप अगर कुछ चाहते हो तो जरूर कमेंट सेक्शन जरूर करें। मिलता हूँ नेक्स्ट में, तब तक आप मुझे आज्ञा दें। राधे राधे जी, धन्यवाद। मिलता हूँ अगले वीडियो में।